नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक में कई प्रस्तावों पर लगी मुहर। Jharkhand मंत्रालय में शुक्रवार को कैबिनेट की बैठक हुई। इसमें कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। Cm Hemant सोरेन की अध्यक्षता में हुई बैठक में Jharkhand इथेनॉल प्रोडक्शन प्रमोशन नीति 2022 को स्वीकृति दी गई। Jharkhand आकस्मिक निधि अधिनियम 2001 में संशोधन करने की भी स्वीकृति दी गई है। बता दें, Jharkhand इथेनॉल प्रोडक्शन प्रमोशन नीति 2022 की स्वीकृति दी गई। Jharkhand स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग Ranchi के पत्रांक उनतीस सौ छब्बीस दिनांक उनतीस आठ दो हज़ार छः द्वारा निर्गत निर्णय की अघोषण स्वीकृति संबंध में दी गई। वहीं स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग के अधीन Ranchi तंत्रिका मनोचिकित्सा एवं संबंध विज्ञान संस्थान शिक्षा संवर्ग नियमावली 2020 में संशोधन की स्वीकृति दी गई। वहीं साहेबगंज जिला अंतर्गत गुमानी बराज योजना के निर्माण कार्य को लेकर तीन सौ इकसठ करोड़ रुपए मात्र के पंचम पुनरीक्षी प्राकलन की प्रशासनिक स्वीकृति हेतु दिनांक चौबीस दो दो हज़ार बाईस को मंत्रिपरिषद द्वारा प्रदान की गई स्वीकृति में शुद्धि पत्र निर्गत करने की भी स्वीकृति दी गई है। Jharkhand में दिवाली के दिन 24 अक्टूबर को आसमान में बादल छाए रहेंगे। वहीं 25 और 26 अक्टूबर को Jharkhand के कुछ इलाकों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना है। इस दौरान वज्रपात की भी संभावना जताई गई है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने कहा है कि 20 अक्टूबर को Jharkhand से दक्षिण पश्चिम मानसून की विदाई हो गई है। करीब चार महीने दो दिन Jharkhand में रहने के बाद दक्षिण पश्चिम मानसून गुरुवार को Jharkhand से विदा हुआ। वहीं मानसून के जाने के बाद अब मौसम शुष्क रहने की उम्मीद जताई जा रही थी, लेकिन उत्तरी अंडमान सागर और उससे सटे क्षेत्र में निम्न दबाव का क्षेत्र बनने के कारण 24 अक्टूबर दीपावली के दिन आंशिक बादल छाए रहने की संभावना जताई गई है। लातेहार में नक्सली हमला, 25 से 30 की संख्या में उग्रवादियों ने की अंधाधुंध फायरिंग। Jharkhand के अति उग्रवाद प्रभावित जिले लातेहार में बड़ा नक्सली हमला हुआ है। लातेहार में निर्माणाधीन थर्ड रेलवे लाइन साइट पर 25 से 30 की संख्या में आए हथियारबंद नक्सलियों ने अंधाधुंध फायरिंग की। घटना चंदवा इलाका स्थित ब्रिज संख्या एक सौ तिहत्तर के पास घटी है। नक्सलियों द्वारा की गई गोलीबारी में साइट इंजीनियर सहित तीन लोग घायल हैं। तीनों को अस्पताल में भर्ती कराया गया। बताया जाता है कि नक्सलियों ने इस वारदात को शुक्रवार की दोपहर में दो से तीन बजे के बीच में अंजाम दिया। बता दें कि घटनास्थल पर रेल विकास निगम विभाग द्वारा रेलवे लाइन साइट का काम करवाया जा रहा था। घटना के संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक दोपहर दो बजे से तीन बजे के बीच में 25 से 30 की संख्या में नक्सली जंगल की ओर से आए और एक साथ फायरिंग शुरू कर दी।
Jharkhand में अनधिकृत आवासीय निर्माण को नियमित करने के लिए तैयार होगा ड्राफ्ट। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर नगर विकास एवं आवास विभाग ने राज्य के शहरी क्षेत्र में किए गए अनधिकृत आवासीय निर्माण को नियमित करने की दिशा में कार्रवाई शुरू कर दी है। विभाग के द्वारा इसके लिए अनधिकृत आवासीय निर्माण के नियमितीकरण के लिए योजना 2022 का ड्राफ्ट तैयार करने के लिए 10 सदस्यीय उच्च स्तरीय अंतर विभागीय समिति का गठन किया गया है। विभाग ने इस बाबत अधिसूचना भी जारी कर दी है। समिति इस बाबत विभिन्न राज्यों के आदेश योजना का अध्ययन करेगी। यह उच्च स्तरीय समिति विभिन्न राज्यों द्वारा अनधिकृत आवासीय निर्माण को नियमित करने को लेकर जो आदेश बनाई गई, उसका अध्ययन कर Jharkhand राज्य के स्थानीय प्रचलनों के सापेक्ष अनधिकृत आवासीय निर्माण को नियमितीकरण करने के लिए योजना 2022 का प्रारूप तैयार कर नगर विकास एवं आवास विभाग को उपलब्ध कराएगी। अष्टम उरांव का भव्य स्वागत। फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप 2022 में भारतीय टीम का नेतृत्व करने वाली गुमला की बेटी अष्टम उरांव अपने घर लौट आई है। गुमला में अष्टम उरांव का शुक्रवार को भव्य स्वागत किया गया। वहीं सोशल मीडिया पर अष्टम की तारीफ के पुल बांधे गए। किसी ने भारत की महिला फुटबॉल टीम का नेतृत्व करने के लिए धन्यवाद दिया तो किसी ने कहा कि उसे झारखंडी होने पर गर्व है। बता दें, एक आस्था ने सोशल मीडिया पर अष्टम उरांव की तारीफ की। उन्होंने लिखा, सबसे पहले तो अष्टम को फुटबॉल टीम की कैप्टन बनने पर बधाई और उज्जवल भविष्य की ढेर सारी शुभकामनाएँ। उन्होंने आगे लिखा, समय की रेत पर छोड़ते चलो निशा, देखे तुम्हें जमी देखे आसमां। छठ से पहले पटना जाने वाली सभी ट्रेनें फुल। छठ महापर्व के दौरान सभी लोग अपने गांव जाना चाहते हैं, छठ पूजा में शामिल होना चाहते हैं। अब तक जिन लोगों ने टिकट नहीं कटवाया है उनके लिए छठ महापर्व में ट्रेन से गांव जाना मुश्किल हो गया। बता दें, Ranchi से पटना जाने वाली सभी ट्रेनें के टिकट फुल हो चुकी है। कुछ ट्रेनों के तो अप टिकट भी नहीं कट सकते। बता दें, दीपावली पर घर जाने के लिए इच्छुक लोग भी टिकट बुक नहीं करवा पा रहे हैं। भारतीय रेलवे के लिए ऑनलाइन टिकट बेचने वाली company Indian railway carriage and tourism corporation के मुताबिक अठारह बासठ छः हटिया पूर्णिमा कोर्ट एक्सप्रेस ट्रेन में 22 अक्टूबर का टिकट उपलब्ध नहीं है। स्वास्थ्य विभाग के निदेशक प्रमुख ने कहा, आयोडीन युक्त नमक स्वास्थ्य के लिए जरूरी। स्वास्थ्य विभाग के निदेशक प्रमुख डॉक्टर कृष्ण कुमार ने कहा है कि लोगों को आयोडीन युक्त नमक का इस्तेमाल करना चाहिए। आयोडीन ऐसा एलिमेंट है जो हमारे शरीर में नहीं बनता, बल्कि उसे आउटसोर्स करना पड़ता है। Ranchi जैसे पहाड़ी स्थानों पर आयोडीन की कमी और ज़्यादातर हो जाती है, क्योंकि पहाड़ी स्थानों में उगने वाली साग सब्जियों में आयोडीन की पर्याप्त मात्रा नहीं मिल पाती। गर्भवती महिलाओं, बच्चों और वृद्धों में विशेषकर आयोडीन की जांच की जानी चाहिए। विश्व आयोडीन न्यूनता विकार नियंत्रण दिवस के मौके पर वह मुख्य अतिथि के तौर पर स्कूली बच्चों और शिक्षकों को संबोधित कर रहे थे।
आपकी योजना आपकी सरकार में खूंटी को 322 करोड़ का तोहफा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि खूंटी वीर भूमि है, यहाँ हक अधिकार को लेकर आंदोलन हुए थे। पूर्व की सरकार में पत्थलगड़ी के खिलाफ दर्ज मामलों को आपकी सरकार ने वापस लिया है। राज्य सरकार ने राज्य कर्मियों को लेकर भी निर्णय लिया है, उनके वर्षों पुरानी मांग को पूरा किया गया। वहीं पुलिसकर्मियों के लिए भी निर्णय लिए गए हैं। सरकार जल्द ही सहायक पुलिसकर्मियों के लिए भी सम्मानजनक रास्ता निकालने का प्रयास कर रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि सावित्री बाई फुले किशोरी समृद्धि योजना से सभी बच्चों को जोड़ना है। इसके लिए आयोजित हो रहे शिविर सहायक बन रहे हैं। सरकारी स्कूलों को निजी विद्यालय की तर्ज पर विकसित किया जा रहा है, जहां सीबीएसई की तर्ज पर शिक्षा दी जाएगी। यहां के प्रतिभावान बच्चे विदेश में सरकार के सहयोग से निःशुल्क शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। हेमंत सरकार पर नहीं है खतरा, मंत्री आलमगीर आलम। मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि हेमंत सरकार पाँच साल का कार्यकाल पूरा करेंगे, विपक्षी की साजिश नाकाम किए हैं और आगे भी करेंगे। वहीं बीजेपी ने कहा है कि सील बंद लिफाफा खुलने के बाद सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा। बता दें, हेमंत सरकार को लेकर जारी सियासी संकट थमने लगा है। सरकार पर खतरा टलता हुआ देख मंत्री भी आत्मविश्वास से भरे दिखने लगे हैं। यही वजह है कि ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि पाँच वर्षों का कार्यकाल हेमंत सरकार पूरा करेगी, इसमें कोई अगर मगर की गुंजाइश नहीं है। छत्तीसगढ़ के नृत्य उत्सव में Cm Hemant को मिला आमंत्रण। छत्तीसगढ़ अपना तेईसवां राज्य उत्सव एक नवंबर को मनाने जा रहा है। इस मौके पर तीन दिवसीय राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव होगा। इस आयोजन में आदिवासी संस्कृति के रंग दिखने को मिलेंगे। इस आयोजन में देश भर के जनप्रतिनिधियों को न्योता भेजे जा रहे हैं। छत्तीसगढ़ राज्य के गठन को आगामी एक नवंबर को 22 साल पूरे हो जाएंगे। इस मौके पर तेईसवें राज्य स्थापना दिवस का आयोजन किया जा रहा है। इसके साथ ही छत्तीसगढ़ की आदिवासी संस्कृति और सभ्यता को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाने की कवायद में तीसरी बार राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का भव्य आयोजन किया जा रहा है। Jharkhand में सौ किसान पाठशाला खोले जाएंगे। खूंटी के कारा प्रखंड के लोएंगकेल गांव में 25 एकड़ में फैली किसान पाठशाला का शुक्रवार को Cm Hemant सोरेन ने उद्घाटन किया। सीएम ने किसान पाठशाला का भ्रमण किया। यहां गोपालन, बत्तख पालन और ड्रैगन फ्रूट की खेती को भी देखा। किसान पाठशाला में उन्होंने पौधारोपण भी किया। उद्घाटन के बाद Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि कर्रा किसान पाठशाला की तर्ज पर राज्य में सौ किसान पाठशाला खोले जाएंगे। उन्होंने कहा है कि राज्य के 80 प्रतिशत लोग खेती बाड़ी पर आश्रित हैं। सरकार ने समय पर किसानों को बीज खाद दिए, लेकिन मौसम में बदलाव आया और राज्य के कई जिलों में सुखाड़ की स्थिति है। सीएम ने डीसी को निर्देश दिया है कि किसान पाठशाला का विजन डॉक्यूमेंट बनाकर मुख्य सचिव को सौंपे।
Ranchi एयरपोर्ट में बाहरी लोगों की बहाली को लेकर एयरपोर्ट पर प्रदर्शन। सफाई कर्मियों की नियुक्ति को लेकर Ranchi एयरपोर्ट के विस्थापितों ने शुक्रवार को प्रदर्शन किया। विस्थापितों ने हाल में सात सफाई कर्मी की नियुक्ति को लेकर एयरपोर्ट प्रबंधन के खिलाफ नारेबाजी की। उन्होंने नियुक्ति के लिए संबंधित ठेकेदार पर बाहरी लोगों को पैसे लेकर नियुक्ति देने का आरोप लगाया। विस्थापितों ने एयरपोर्ट प्रबंधन पर उनकी अनदेखी करने का भी आरोप लगाया है। बहाल किए गए बाहरी लोगों को हटाने की मांग की। प्रदर्शन के बाद एयरपोर्ट निदेशक केएल अग्रवाल ने आश्वासन दिया है कि वह इस मामले का पता लगाएंगे। इसके बाद विस्थापित प्रदर्शनकर्मी अपने घर लौट गए। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कामगारों को किया सम्मानित। Jharkhand प्रदेश दैनिक साफ सफाई घरेलू कामगार संघ ने दीपावली पर शुक्रवार की शाम दैनिक मजदूरों और सफाई कर्मियों के साथ दीप उत्सव का त्यौहार धूमधाम से मनाया और सम्मान समारोह आयोजित किया। डोरंडा महावीर मैदान न्यास समिति धर्मशाला में आयोजित समारोह में दैनिक मजदूर एवं साफ कर्मियों के साथ मिलकर घरेलू कामगार संघ ने दीप जलाए एवं मिठाई खिलाई। राज्य के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने लगभग 150 सफाई कर्मियों एवं मजदूरों को सम्मानित किए एवं गिफ्ट के तौर पर उन्हें नए कपड़े एवं मिठाइयाँ दी। दीपावली और छठ को लेकर 22 से 29 तक बिजली के सभी मरम्मत कार्यों पर रोक। दीपावली और छठ पूजा को लेकर 22 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक बिजली संबंधी सभी मरम्मत कार्य पर रोक लगा दी गई है ताकि Ranchi समेत आसपास के इलाकों में निर्बाध बिजली आपूर्ति हो सके। यह निर्देश Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड Ranchi विद्युत एरिया बोर्ड के महाप्रबंधक पीके श्रीवास्तव ने दिया है। उन्होंने पत्र जारी करते हुए कहा है कि इस अवधि में शट डाउन नहीं लिया जा सकता है। विशेष परिस्थिति में शट डाउन संबंधित क्षेत्र के विद्युत कार्यपालक अभियंता की अनुमति के बाद ही ली जाएगी। Jharkhand में कोरोना के उनहत्तर एक्टिव केस। Jharkhand में कोरोना के उनहत्तर एक्टिव केस हैं। इसमें सबसे अधिक Ranchi में अठारह एक्टिव केस हैं। बताया गया है कि 24 घंटों में कोरोना के 10 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। इसके विपरीत राज्य में कोरोना के 11 नए मरीज मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार बोकारो से चार, पूर्वी सिंहभूम से पाँच, गोड्डा से एक और Ranchi से एक मरीज मिले हैं। बता दें राज्य में कुल कोरोना मरीजों की संख्या अब चार लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ आठ हो चुकी है। इस बीच कोरोना का पता लगाने के लिए जांच जारी है। राज्य में कुल दो करोड़ अट्ठाईस लाख बत्तीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे सैंपल की जांच की गई। इसमें से उनहत्तर सक्रिय केस हैं। डीजीपी नीरज सिन्हा ने दी शहीद जवानों को श्रद्धांजलि। Jharkhand पुलिस परिवार के द्वारा शुक्रवार को Ranchi में पुलिस संस्मरण दिवस मनाया गया। देश की रक्षा करने वाले वीर शहीद जवानों को राजधानी Ranchi सहित पूरे प्रदेश में श्रद्धांजलि अर्पित की गई। राजधानी में जैप ग्राउंड, पुलिस लाइन और सीआरपीएफ कैंप सहित कई स्थानों पर पुलिस अधिकारियों और जवानों ने शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। Jharkhand में इस वर्ष नक्सलियों से लोहा लेते हुए तीन जवान शहीद हुए हैं, जिन्हें डीजीपी नीरज सिन्हा सहित तमाम वरिष्ठ अधिकारियों ने श्रद्धांजलि दी।
Jharkhand में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा मार्च में। Jharkhand में जैक द्वारा आयोजित दसवीं और बारहवीं की परीक्षा मार्च में होगी। इसके बाद नौवीं व ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा होगी। सभी परीक्षा एक टर्म में होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इस संबंध में पत्र जारी कर दिया है। मैट्रिक व इंटर की परीक्षा में 40 प्रतिशत अंक के प्रश्न बहुवैकल्पिक होंगे, जिसकी परीक्षा ओएमआर सीट पर ली जाएगी। वहीं 40 प्रतिशत अंक के प्रश्न लघु उत्तरीय व दीर्घ उत्तरीय होंगे। यह परीक्षा उत्तर पुस्तिका पर ली जाएगी। वहीं 20 प्रतिशत अंक का आंतरिक मूल्यांकन होगा। परीक्षा के लिए जेसीईआरटी एक सेट मॉडल प्रश्न पत्र तैयार कर उसे जैक को भेजेगा। बता दें, आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं की परीक्षा वर्ष 2020 के पैटर्न पर होगी। एक साथ दो से तीन विषय की परीक्षा ली जाएगी। देवघर से Ranchi के लिए जल्द शुरू होगी विमान सेवा। 15 नवंबर को Jharkhand 22 साल का हो जाएगा। इस 22 साल में यह राज्य विकास पथ की ओर अग्रसर है। इस कड़ी में राज्यवासियों को देवघर एयरपोर्ट का तोहफा भी मिला है। दिल्ली और कोलकाता के बाद अब Ranchi के लिए भी जल्द ही विमान सेवा शुरू होगी। इसको लेकर देवघर के सारठ विधायक रणधीर सिंह ने नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से दिल्ली में मुलाकात की है। सारठ विधायक ने नागरिक उड्डयन मंत्री श्री सिंधिया से मिलकर देवघर एयरपोर्ट से Ranchi के लिए फ्लाइट सेवा चालू करने की मांग रखी। साथ ही रात्रि फ्लाइट लैंडिंग की सुविधा को लेकर भी वार्ता हुई। देवघर से Ranchi के लिए विमान सेवा जल्द शुरू होने के संकेत नागरिक उड्डयन मंत्री ने दिया है। गुमला में बड़ा सड़क हादसा, पाँच युवकों को ट्रक ने रौंदा। Jharkhand के गुमला व लोहरदगा मार्ग पर स्थित घाघरा प्रखंड के टोटाम्बी केंटोली के समीप शुक्रवार की देर शाम भीषण सड़क हादसा हुआ है। बारह चक्का लाइन ट्रक ने दो बाइक पर सवार पाँच युवकों को रौंद दिया। इसमें चार लोगों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि एक युवक जीवन व मौत से जूझ रहा है। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया है कि लाइन ट्रक घाघरा से गुमला जा रहा था। दो मोटरसाइकिल पर सवार चार लोग गुमला से घाघरा की तरफ जा रहे थे। इसी दरमियान लाइन ट्रक ने दोनों मोटरसाइकिल को अपनी चपेट में ले लिया। प्रवासी मजदूरों के घर लौटने से देवघर आने वाली फ्लाइट फुल। Jharkhand के देवघर एयरपोर्ट से उड़ान शुरू हुए तीन महीने होने वाले हैं। फिलहाल यहां से दिल्ली और कोलकाता के लिए हवाई सेवा शुरू हुई है। देवघर से कोलकाता के लिए हफ्ते में चार दिन और दिल्ली के लिए इंडिगो की रोज सीधी फ्लाइट है। उड़ान शुरू होने के बाद सावन में बुकिंग फुल चल रही थी, लेकिन उसके बाद भादो शुरू होते ही यात्रियों की संख्या में पच्चीस फीसदी की कमी दर्ज की गई थी। अब दिवाली और छठ नज़दीक आते ही देवघर आने वाली दोनों फ्लाइट में पंचानवे फीसदी सीटें बुक है। इस दौरान देवघर से टेक ऑफ करने वाली फ्लाइट में पचपन से साठ फीसदी तक बुकिंग हो रही है।
दो साल की बच्ची को चुरा कर भाग रहा था चोर, पुलिस ने पकड़ा। Ranchi पुलिस ने एक बच्चा चोर को गिरफ्तार किया है। चोर दो साल की एक मासूम बच्ची को लेकर भाग रहा था। वो बिहार के नवादा का रहने वाला है। बता दें, राजधानी में उस समय सनसनी फैल गई जब पुलिस को यह जानकारी मिली कि अरगोड़ा इलाके से एक दो साल की मासूम बच्ची को अगवा कर लिया गया है। मामले की जानकारी मिलते ही अरगोड़ा पुलिस एक्टिव हुई और सीसीटीवी फुटेज के साथ साथ ह्यूमन इंटेलिजेंस का बेहतरीन प्रयोग कर बच्ची को एक घंटे के भीतर बरामद कर लिया। वहीं बच्ची को गायब करने वाले आरोपी को भी धर दबोचा गया है। Ranchi में भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हुए टाना भगत। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार की नीतियों के विरोध में भारत यात्रा पर निकले हुए हैं। इस यात्रा को भारत जोड़ो यात्रा नाम दिया गया है। Jharkhand की राजधानी Ranchi में भी भारत जोड़ो यात्रा निकाली गई। इसमें महात्मा गांधी के अनुयायी टाना भगत भी शामिल हुए। बंधु तिर्की और उनकी बेटी शिल्पा नेहा तिर्की की अगुवाई में पद यात्रा निकाली गई। बेड़ो स्थित टाना भगत स्वतंत्रता सेनानी स्मारक स्थल से पद यात्रा की शुरुआत हुई और यह स्वतंत्रता सेनानी स्वर्गीय सोमरा टाना भगत की समाधि स्थल पर जाकर संपन्न हुई। कार्तिक अमावस्या को रात भर खुला रहता है मां छिन्नमस्तिके मंदिर। Jharkhand के रामगढ़ जिले का रजरप्पा मंदिर देश का प्रसिद्ध सिद्धपीठ है, जहां मां छिन्नमस्तिके साक्षात विराजमान है। देश के कोने कोने से श्रद्धालु मां छिन्नमस्तिके की पूजा अर्चना के लिए पहुंचते हैं। बता दें, कार्तिक अमावस्या को मंदिर की महत्ता और बढ़ जाती है, क्योंकि तंत्र साधना के लिए असम के कामाख्या मंदिर के बाद रजरप्पा मंदिर को दूसरा स्थान माना जाता है। साल में सिर्फ अमावस्या की रात को ही मां छिन्नमस्तिका का दरबार रात भर खुला रहता है और हवन कुंडों में श्रद्धालु साधक और तांत्रिक तंत्र मंत्र की सिद्ध करते हैं। मान्यता है कि यहाँ पूजा अर्चना और हवन करने से भक्तों को मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। सिमडेगा की फुटबॉलर पूर्णिमा का जोरदार स्वागत। फीफा वर्ल्ड कप अंडर सत्रह भारतीय महिला टीम की सदस्य सिमडेगा की बेटी पूर्णिमा कुमारी वर्ल्ड कप खेलकर अपने घर लौटी। यहां आने पर फुटबॉलर बेटी का जोरदार स्वागत हुआ। खेल संघ एवं अन्य पदाधिकारियों ने एसपी कार्यालय में सबसे पहले एसपी सौरभ कुमार ने बुके एवं स्टॉल उड़ाकर पूर्णिमा को सम्मानित किया। उसके बाद हॉकी सिमडेगा कार्यालय में पूर्णिमा कुमारी का भव्य स्वागत किया गया। मौके पर परंपरागत तरीके से पूर्णिमा का स्वागत किया गया। कार्यक्रम में मुख्य रूप से Jharkhand के पूर्व मंत्री बिमला प्रधान के अलावा हॉकी सिमडेगा के अध्यक्ष मनोज कोनबेगी सहित अन्य लोग भी मौजूद थे। खेसारी लाल यादव ने कहा, मेरी वीडियो को गलत तरीके से वायरल मत कीजिए। भोजपुरी सुपरस्टार खेसारी लाल यादव का मंदिर में जूता पहनकर शूटिंग करने वाला वीडियो वायरल हो रहा है, जिसको लेकर खेसारी लाल यादव ने कहा है कि किसी की आस्था को ठेस पहुंचाना कभी मेरा मकसद नहीं रहा है और न होगा। भगवान और उनकी गरिमा को बखूबी समझता हूँ, भगवान को दिल से मानता भी हूँ, इसलिए भगवान और आस्था से खिलवाड़ की बात मैं सोच भी नहीं सकता।
खेसारी लाल ने कहा है कि जो लोग आज गलत तरीके से मेरे वीडियो को वायरल कर रहे हैं, उन भाइयों से आग्रह करता हूं कि आप वीडियो को इस तरह नहीं फैलाइए, क्योंकि आपके पास पूरा सीक्वेंस नहीं है। जो वीडियो का सच है, जो वीडियो वायरल हुआ है उसे किसी ने गलत तरीके से बनाया है और अब वायरल कर रहा है। धन्यवाद। खेसारी लाल यादव के वीडियो को आप किस तरह से देखते हैं हमें आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.